नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल INDOLIYA G में। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं आपके लिए टॉप टेन क्वेश्चन की सीरीज। दोस्तों इसमें हम रीजनिंग के क्वेश्चंस करेंगे और ये वही क्वेश्चन है जो किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए हैं। दोस्तों आप चाहें SSC GD की तैयारी कर रहे हो, चाहे NTPC CBT 2 की, दोस्तों किसी भी परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं, उन सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दिया हुआ है, किसी कूट भाषा में इंटरेस्ट को ये लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में रिमेंबर को क्या लिखेंगे। तो दोस्तों इंटरेस्ट को क्या लिखा गया ये, तो किस प्रकार लिखा गया, I N T E R E S T interest. तो ये यहाँ पर क्या है, T S E R E T N I, यानी ये जो आई है ये यहाँ पर पहुँचा दी है, आर यहाँ पर, टी यहाँ और ई यहाँ पर और आर यहाँ और ई, यानी कि ये सब क्रॉस कर दिए हैं। ला-, जो इसका स्टार्टिंग वाला लेटर है वो लास्ट से स्टार्ट किया है। तो इसी प्रकार हम रिमेंबर में भी यही करते हैं। तो दोस्तों रिमेंबर में जब करेंगे तो क्या बनेगा, R E M E M V E R. तो दोस्तों ये रिमेंबर है। अब इसको हम उल्टा करेंगे तो आर यहाँ पर आ जाएगा, ये वाला, और ये वाला आर भी इधर चला जाएगा। अब दोस्तों हमारे ऑप्शन ही इस प्रकार दिए हुए हैं कि हम बहुत ही आसानी से इनको निकाल सकते हैं। इस जैसे कि इसमें आर नहीं है स्टार्टिंग में तो ये क्रॉस हो जाएगा, ये नहीं होगा, और इसमें भी नहीं है तो ये भी नहीं होगा। अब इसमें स्टार्टिंग में भी आर है और लास्ट में भी आर है, तो दोस्तों यही हमारा सही आंसर हो जाएगा। इसमें स्टार्टिंग में आर है लेकिन लास्ट में नहीं है तो ये गलत हो जाएगा। तो दोस्तों ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। तो चेक करते हैं इसका आंसर, तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू दिया हुआ है, उस विकल्प को चुनें जो तीसरी संख्या से उसी तरह संबंधित है जैसे पहली संख्या दूसरी संख्या से है, यानी पहली संख्या दूसरी संख्या से संबंधित है, तो उसी तरह इसका, इसको संबंधित बनाकर ये निकालना है। तो दोस्तों 25 और 16 के बीच में क्या पैटर्न लगा है, यानी 25 से 16 यानी 9 घटा देंगे तो 25 से 16 पर आ जाएंगे। तो इसी प्रकार 41 से 41 में से 9 घटाने पर क्या आ जाएगा, 32। 41 से 9 घटाने पर क्या आ जाएगा, 32। तो हमारा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी 32 इसका सही आंसर है। तो दोस्तों चेक करते हैं, तो ऑप्शन डी 32 इसका परम सत्य आंसर है। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। तो क्वेश्चन नंबर थ्री दिया हुआ है, ए बी सी डी और ई एक पंक्ति में बैठे हैं, सी पश्चिम छोर पर बैठा है और ई बी एवं सी का पड़ोसी है। ए और सी के बीच दो व्यक्ति हैं, पूर्वी छोर पर कौन बैठा है। तो दोस्तों हमको बताना पूर्वी छोर पर कौन बैठा है। तो पांच लोग हैं तो इस प्रकार बैठे होंगे ये, पांच लोग बैठ गए। अब क्या कह रहा है यहाँ पर, सी पश्चिम छोर पर बैठा है, तो सी यहाँ पर बैठा है। अब ई बी एवं सी का पड़ोसी है। अब जो ई है वो सी का भी पड़ोसी है और बी का, तो सी का पड़ोसी ई यहाँ पर बैठ जाएगा और वो बी का भी है तो बी यहाँ आ जाएगा। अब इस प्रकार आगे चलते हैं तो ए और सी के बीच दो व्यक्ति हैं, ए और सी के, यानी सी तो ये रहा और दो व्यक्ति ये रहे, तो ए यहाँ पर आ जाएगा। तो अब ये दो व्यक्ति हो गए इसके बीच। दोस्तों अब इनमें से कौन बचा, डी बचा, तो डी यहाँ बैठ जाएगा। अब इसमें पूछा क्या है, पूर्वी छोर पर कौन बैठा है, तो दोस्तों पूर्वी छोर पर डी बैठा हुआ है, तो ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी। तो दोस्तों चेक करते हैं इसका आंसर, तो ऑप्शन तीन डी इसका सही आंसर है। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, दिए गए विकल्पों में से वह संख्या चुनें जो दी गई सीरीज में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। यानी यहाँ पर प्रश्न चिन्ह, दो प्रश्न चिन्ह दिए हुए हैं, तो इन दोनों के स्थान पर हमको बतानी है। तो दोस्तों दो, छः, बारह, बीस, इसके बाद प्रश्न चिन्ह लगे हुए हैं। तो दो से छः जाने पर प्लस चार, छः से बारह जाने पर प्लस छः और बारह से बीस जाने पर प्लस आठ। अब यहाँ पर चल रहा है क्या, दो दो का गैप है इनमें। अब इसमें भी दो का करेंगे तो दस हो जाएगा यहाँ पर, और इसमें भी दो का करेंगे तो यहाँ बारह हो जाएगा। तो दस इसमें जोड़ देंगे बीस में तो क्या हो जाएगा तीस, और बारह जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा बयालीस, यानी हमारा आंसर क्या हो जाएगा तीस और बयालीस, यानी ऑप्शन बी में ये दिया हुआ है। तो दोस्तों चेक करते हैं ऑप्शन बी इसका सही है, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है तीस और बयालीस। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। तो क्वेश्चन नंबर फाइव दिया हुआ है, ई सी से बड़ा है, डी सी से बड़ा है परंतु ई से छोटा है, ए बी और सी से छोटा है, ए बी और सी से छोटा है, सी बी से बड़ा है, तो कौन सबसे छोटा है? तो हमको देखना क्या है, कौन सबसे छोटा है। तो इसमें क्या बोला है, ई सी से बड़ा है, तो ई सी से बड़ा है। अब अगली लाइन में क्या कह रहा है, डी सी से बड़ा है परंतु ई से छोटा है, तो जो डी है वो सी से तो बड़ा है लेकिन ई से छोटा है, यानी ई से ये छोटा है, डी डी ई से छोटा है और सी से बड़ा है। अब ए बी और सी से छोटा है, ए अब बी और सी से छोटा है और सी बी से बड़ा है, यानी सी बड़ा है बी से और ए बी से भी छोटा है और सी से भी छोटा है, तो ए यहाँ आ जाएगा। तो अब पूछा गया कौन सबसे छोटा है, तो सब में छोटा तो ए आ गया, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है ए। तो दोस्तों चेक करते हैं इसका आंसर, तो ऑप्शन तीन ए इसका सही आंसर है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया हुआ है, दिए गए विकल्पों में से उस अच्छा किए समूह का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित कर सकता है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन दिया हुआ है, अब हम हमको बताना है इस प्रश्न चिन्ह के स्थान पर। तो हम एक चीज़ देखें, इसमें क्या चल रहा है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार इसमें चल रहा है। हाँ, और इसमें फिर चार से यहाँ स्टार्ट हो गया, पाँच छः सात आठ, और इसमें नौ दस ग्यारह बारह। तो अब हम यहाँ से लिखेंगे लास्ट से तेरह चौदह पंद्रह सोलह, तेरह चौदह पंद्रह सोलह। अब दोस्तों हमको क्या दिखा इसमें, एक की जगह पर ए, दो के साथ बी, तीन के साथ सी और चार के साथ डी, यानी कि जो नंबर है उसका उसी नंबर का अल्फ़ाबेट लिख दिया है। तो अब तेरह, तेरहवें स्थान पर कौन सा लेटर आता है, एम, चौदहवें पर एन और पंद्रहवें पर ओ और सोलहवें पर पी, यानी कि हमारा क्या हो जाएगा, पी सोलह, ओ पंद्रह, एन चौदह और एम तेरह। अब कौन सा आंसर हमारा सही हो जाएगा, तो दोस्तों चेक करते हैं, ये गलत है, ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों चेक करते हैं इसका आंसर, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर दिया हुआ है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है, एक कूट भाषा में डेस्टिनी को ये लिखा जाता है, तो उसी कूट भाषा में डिग्निटी को कैसे लिखा जाएगा। तो दोस्तों D E S T I N Y, इसको क्या लिखा गया है, Y N I T S E D, यानी कि ये डी है, ये इधर, ई इधर। जो पहला क्वेश्चन किया था सेम उसी पैटर्न पर है दोस्तों ये क्वेश्चन, बस हमको जो पहला लेटर है उसको लास्ट में लिख देना है और वहीं से उल्टे लिखते हुए आना है। तो दोस्तों अब इसी प्रकार हम डिग्निटी का करेंगे, तो D D I G N I T Y, अब वाई लास्ट में है तो वाई पहले आ जाएगा, उसके बाद टी है, फिर आई है, फिर एन, फिर जी I D. तो दोस्तों ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो चेक करते हैं ऑप्शन में वाई टी, तो ऑप्शन ए ही दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों चेक करते हैं, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर दिया हुआ है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, दिए गए विकल्पों में से उस संख्या का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह को प्रतिपादित कर सकती है। तो दोस्तों ये दिया हुआ है एक सौ छप्पन, एक सौ बयासी, दो सौ दस। अब इसके बाद बताना है। तो दोस्तों एक सौ छप्पन को हम कैसे लिख सकते हैं, बारह का स्क्वायर करें और बारह जोड़ दें तो क्या हो जाएगा, एक सौ चौवालीस प्लस बारह, एक सौ चौवालीस प्लस बारह एक सौ छप्पन हो जाएगा। अब इस प्रकार ये बयासी, एक सौ बयासी जो है ये भी ऐसे ही लिखा गया है, तो इसको भी हम चेक करते हैं ये कैसे लिखा गया है। तो दोस्तों एक सौ बयासी में हम तेरह का स्क्वायर कर दें और तेरह जोड़ दें तो तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर प्लस तेरह यानी कि एक सौ बयासी। तो दोस्तों जिस संख्या का स्क्वायर कर रहे हैं उसी को प्लस कर रहे हैं और ये कैसे चल रही है, बारह तेरह चौदह। इसमें चौदह का करेंगे तो चौदह का एक सौ छियानवे और चौदह जोड़ देंगे तो दो सौ दस हो जाएगा। तो दोस्तों अब इस चौदह के बाद क्या आएगा, पंद्रह। अब पंद्रह का स्क्वायर करें और पंद्रह जोड़ दें तो पंद्रह का स्क्वायर प्लस पंद्रह जोड़ दें तो पंद्रह का स्क्वायर क्या होता है, दो सौ पच्चीस प्लस पंद्रह यानी कि कितना हो गया, दो सौ चालीस। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा दो सौ चालीस। तो चेक करते हैं दोस्तों, ऑप्शन बी दो सौ चालीस का सही आंसर दिया हुआ है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है, यदि एक घटाव को दर्शाता है, यदि ए घटाव को दर्शाता है, बी गुणन को दर्शाता है, सी भाग को दर्शाता है तथा डी जोड़ को दर्शाता है, तो इसका मान क्या होगा। तो दोस्तों इसका मान हमको बताना है। ये समीकरण दिया हुआ है तीन बी चार डी पाँच ए छः ब्रैकेट में सी वन। तो दोस्तों अब तीन बी की जगह पर बी किसको दर्शा रहा है, गुणन को, यानी चार, और डी किसको दर्शा रहा है, जोड़ को, तो जोड़ पाँच, ए किसको दर्शा रहा है, घटाए को, छः। अब ब्रैकेट लग रहा देंगे और सी को, सी किसको दर्शा रहा है, भाग को, यानी एक। अब हम इसको पहले ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे बोर्ड मास के अकॉर्डिंग, तो ये कितना हो जाएगा, बारह प्लस पाँच माइनस छः डिवाइड बाई एक। अब ये कितना हो जाएगा, सत्रह माइनस छः डिवाइड बाई एक। तो दोस्तों ये हो जाएगा हमारा ग्यारह डिवाइड एक, जब एक का डिवाइड करेंगे तो ग्यारह ही आएगा। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा ग्यारह। तो दोस्तों चेक करते हैं इसका आंसर, तो ऑप्शन सी ग्यारह इसका सही आंसर दिया हुआ है। तो दोस्तों ये थे आज के टॉप टेन क्वेश्चन। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों में और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you, all the best.